Hey guys, welcome back to the channel Study Portal. Study Portal पर आप सभी लोग का एक बार फिर से स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DSSSB PGT के EXAM PATTERN और सिलेबस के बारे में। बेसिकली कि क्या आपका EXAM PATTERN रहेगा, किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, कितने मार्क्स का आपका टोटल पेपर होगा, कितने आपको जो है इसमें क्वेश्चंस मिलेंगे, कितनी देर में आपको अटेम्प्ट करने हैं, सेक्शन वन सेक्शन टू क्या होता है, Qualifying Marks कितने चाहिए, नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, एग्जाम की जो कट ऑफ है वो आपकी कैसे बनती है। आज के इस वीडियो में आपको सारे सवालों के जवाब मिलने वाले हैं। EXAM PATTERN I hope और मुझे पता है कि आप सबको ऑलरेडी पता होगा कि कितने नंबर का पेपर होगा, किस तरीके से होगा। सबसे ज़्यादा जो कंफ्यूजन होती है कि जो Qualifying Marks हैं वो हम किस में काउंट करते हैं, Section A में करेंगे, सेक्शन बी में करेंगे, हमारा जो कट ऑफ है वो Section A बी दोनों को मिला के बनता है या फिर सेक्शन बी पर बनता है। मुझे अब सेक्शन बी यानी कि सब्जेक्ट स्पेसिफिक पर फोकस करने की जरूरत है या मुझे जनरल पेपर पर फोकस करने की जरूरत है। तो आज की इस वीडियो में आपके इन सभी डाउट्स के सवाल आप लोगों को मिलने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। आप हमें अपनी डिटेल शेयर कर सकते हैं ताकि आपको आपके एग्जाम से रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। जैसे कि आप अपना नाम लिखेंगे, अगर आपका नाम ज्योति है तो आप ज्योति लिखेंगे, सिटी अगर आपकी दिल्ली है तो आप दिल्ली लिखेंगे, एग्जाम है आपका DSSSB तो DSSSB, उसके बाद पीजीटी है तो पीजीटी, पीआरटी है तो पीआरटी, टीजीटी है तो TGT, and then your subject, जो भी आपका सब्जेक्ट होगा, history, polity, physics, chemistry, bio, Hindi, English, वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं ताकि आपको आपके एग्जाम से रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। जब भी हम कोई भी वीडियो लेकर आए, कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आए, कोई भी प्रीवियस ईयर पेपर डिस्कस करें, उन सब की नोटिफिकेशन आपको इस तरीके से व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट के माध्यम से प्रोवाइडेड होती है। आप हमारे साथ फेसबुक ग्रुप पर भी जुड़ सकते हैं, इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। और अगर आप DSSSB PGT की तैयारी कर रहे हैं और कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे लाइव और रिकॉर्डेड कोर्सेज अवेलेबल हैं, जिसके लिए आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं Study Portal Academy. इसका लिंक आपको दोनों ही प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है, आप यहां से परचेज कर सकते हैं। जो भी आप कोर्स परचेज करना चाहते हैं आप यहां से चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप सेल्फ स्टडी में बिलीव करते हैं कि नहीं मुझे घर बैठकर तैयारी करनी है, मेरे पास ऑलरेडी अभी मैंने अपनी मास्टर्स की है या बीएड की है, ग्रेजुएशन की है और मेरे पास ऑलरेडी जो है उसके बारे में सारी चीज़ें मुझे पता है, तो बस मुझे जस्ट रिफ्रेश करना है खुद को और सेल्फ स्टडी से आपको लगता है कि आप एग्जाम बिल्कुल क्लियर कर पाएंगे तो आप नोट्स भी ऑर्डर कर सकते हैं, क्योंकि नोट्स आपके सिलेक्शन में बहुत ही अहम भूमिका निभाते हैं। अगर आप सही जगह से पढ़ रहे हैं और वो चीज़ पढ़ रहे हैं जो आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है तो आप एग्जाम आराम से क्लियर कर सकते हैं। तो नोट्स भी आप ऑर्डर कर सकते हैं। इस तरीके की बुकलेट्स हैं वो आपको प्रोवाइडेड होती हैं DSSSB के लिए। जैसे ये आपको एग्जाम्पल दिया मैंने टीजीटी एसएसटी का, इसी तरीके से ये पीजीटी पॉलिटिकल साइंस का एग्जाम स्पेसिफिक पोर्शन है। इस तरीके से आपको जो है बुक्स मिल जाती हैं। तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पर कॉन्टेक्ट करके नोट्स ऑर्डर कर सकते हैं, कोरियर के माध्यम से आपको डिलीवर किए जाते हैं। अब हम बात करते हैं EXAM PATTERN की कि भाई किस तरीके का एग्जाम आएगा। तो एग्जाम जो आपका है दो सेक्शन में डिवाइडेड होता है। एक हमारा है सेक्शन वन, जिसको कि हम जर्नल पेपर भी बोल देते हैं कि ये हमारा जर्नल पेपर रहेगा, इसमें सारा का सारा आपका हिंदी, इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग, ये सारा पोर्शन आपका इसमें रहता है। सेकंड होता है हमारा सेक्शन टू, जिसमें कि हमारा एग्जाम स्पेसिफिक है। अगर आप पीजीटी पढ़ रहे हैं, पीजीटी के लिए अगर आपने सपोज हिंदी के लिए फॉर्म फिल किया है तो हिंदी से रेलिवेंट उसमें क्वेश्चंस आएंगे, प्लस टीचिंग पेडागोजी उससे रिलेटेड, तो जो भी आपका सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको क्वेश्चन मिलते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेक्शन फर्स्ट की। सेक्शन फर्स्ट में आपका क्या-क्या है। पहला आपका पोर्शन है mental ability and reasoning ability. तो जो आपकी बेसिकली रीजनिंग है उसमें आपके 20 क्वेश्चंस होंगे और 20 ही मार्क्स के होंगे, यानी कि आपका एक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा, ठीक है। उसके बाद है आपका जनरल अवेयरनेस, जो आपका जी जबकि करंट अफेयर्स आपको सिक्स मंथ्स की वो फोकस करनी होती है, थोड़ा बहुत जी के उससे रेलिवेंट आप पढ़ेंगे। 20 क्वेश्चंस आपके 20 नंबर के इसमें आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद है हमारा इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन, इसमें भी आपके 20 नंबर के 20 क्वेश्चन होते हैं। देन आपका हिंदी लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन है, इसमें भी आपके 20 नंबर के 20 क्वेश्चंस होते हैं। और उसके बाद है आपका numerical aptitude and DI data interpretation, इसमें आपके 20 नंबर के 20 क्वेश्चन है। तो पांच सेक्शन आपके हैं, रीजनिंग है, आपका जनरल अवेयरनेस है, आपका इंग्लिश है, हिंदी है और आपका न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड एंड डीआई यानी कि आपका जो मैथमेटिक्स है वो है। ये पांचों पोर्शन आपके मिलकर क्या बना देते हैं आपका सेक्शन वन, यानी कि टोटल हंड्रेड मार्क्स का ये आपका है और इसमें आपके हंड्रेड ही क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे। तो एक क्वेश्चन आपका एक मार्क्स का है। अब हम बात करते हैं सेक्शन टू की। सेक्शन टू में जो भी एमसीक्यू होंगे वो relating to your post graduation qualification. जैसे आप पीजीटी हिंदी के लिए फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपका मास्टर्स हिंदी में होना चाहिए, तो हिंदी से रेलिवेंट क्वेश्चन आएंगे। आप पीजीटी पोल साइंस का फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपकी मास्टर्स पोल साइंस में वो सब्जेक्ट रहा होगा आपका, तो आपको पोल साइंस से रिलेटेड, हिस्ट्री है तो हिस्ट्री से रिलेटेड, ज्योग्राफी है तो ज्योग्राफी से रिलेटेड, इकोनॉमिक्स है तो इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, कॉमर्स है तो कॉमर्स से रिलेटेड। तो बेसिकली कहने का मतलब ये है जो भी आपका सब्जेक्ट है उससे रेलिवेंट क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। And teaching methodology required for this post, और इसके साथ साथ आपकी जो टीचिंग मेथडोलॉजी होगी वो आपको इस पोस्ट के लिए यहाँ पर देखने को मिलती है। 200 क्वेश्चन आपके 200 मार्क्स के आपके यहाँ पर होते हैं, यानी कि एक क्वेश्चन आपका एक मार्क्स का यहाँ से रहेगा। तो टोटल आपका 100 एंड प्लस 200, तो टोटल आपका कितने नंबर का हो गया, 300 नंबर का आपका जो है एग्जाम हो गया, 300 मार्क्स का आपका एग्जाम हो गया और इसमें आपके 300 ही आपके क्या हो गए, क्वेश्चंस हो गए। तो एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का है। तो कितने देर का पेपर होता है आपका, जो एग्जाम होता है आपका वो होता है आपका 3 आवर्स का।
ठीक है, थ्री आवर्स का आपका एग्जाम होता है, थ्री हंड्रेड क्वेश्चन है और थ्री हंड्रेड ही मार्क्स है। एग्जाम पेपर किस लैंग्वेज में होता है ये भी कई बार सवाल आता है। तो एग्जाम पेपर है जो आपका वो बाइलिंगुअल होता है, यानी कि आपको जो क्वेश्चन पेपर आएगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में अवेलेबल है। आपका जो भी मीडियम है आप उसके अकॉर्डिंग अटेम्प्ट कर सकते हैं अपने क्वेश्चंस को। नेक्स्ट है हमारा मिनिमम मार्क्स। मिनिमम मार्क्स आपको कितने चाहिए होते हैं? अगर आप जनरल या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं तो आपको मिनिमम मार्क्स चाहिए होते हैं फोर्टी परसेंट। अगर आप ओबीसी से हैं, ओबीसी में सिर्फ और सिर्फ जो दिल्ली वाले लोग हैं जिनके पास ओबीसी सर्टिफिकेट है वो दिल्ली से हैं, वही यहाँ पर ओबीसी के रूप में कंसिडर होंगे। इसके अलावा आप किसी भी स्टेट के ओबीसी हैं तो आप जनरल कैटेगरी में ही काउंट होंगे। तो ओबीसी में आपको थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए। S C, S T, physical handicap है तो थर्टी परसेंट मार्क्स चाहिए। एस सी, एस टी आप किसी भी स्टेट के हो दिल्ली के लिए आप एस सी, एस टी ही कंसिडर हो गए। तो ex service man will be given five percent relaxation in respective category subject to minimum of thirty percent. तो अगर आप एक्स सर्विस मैन है तो इसमें और फाइव परसेंट की रिलैक्सेशन मिल जाएगी, लेकिन मिनिमम फिर भी थर्टी परसेंट जो मार्क्स हैं आपके होने चाहिए। अब जो ये बात कर रहे हैं हम मिनिमम मार्क्स की, कौन से पेपर में कहाँ होने चाहिए, किसी सब्जेक्ट स्पेसिफिक में होने चाहिए, हिंदी इंग्लिश सब में, या सेक्शन वन में होने चाहिए, सेक्शन टू में होनी चाहिए। तो ये आपके जो मार्क्स हैं वो आपके देखे जाते हैं सेक्शन बी में, यानी कि आपका जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक पोर्शन है उसमें आपका जो है टू हंड्रेड का जो पेपर है उसमें आपके ये मिनिमम मार्क्स होने चाहिए। ठीक है, so the mandatory minimum qualification marks in tier one examination will be apply only in respect of section B which is domain subject specific. तो जो मिनिमम मार्क्स देखे जाएंगे वो सिर्फ और सिर्फ सेक्शन बी में देखे जाएंगे, जो आपका दो सौ नंबर का पेपर है। पेपर वन जो है आपका जिसमें Hindi English math reasoning GK, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता आपके कितने मार्क्स हैं, उसमें मिनिमम का कोई क्राइटेरिया नहीं। ठीक है, I hope clear है, क्योंकि काफी बच्चों को ये डाउट रहता है। Second, there will not be any minimum qualification marks in section A. तो Section A में कोई मिनिमम मार्क्स का फंडा ही नहीं है। ठीक है, However, combined aggregate marks of both section A and B will be reckoned for preparing the final merit list. Section A जितने भी मार्क्स होंगे, बी, बी में आपका मिनिमम क्वालिफाई करना जरूरी है। और आपकी मेरिट कैसे बनेगी, अब ये लगता है कईयों को कि मेरिट बनेगी सिर्फ पेपर टू के बेसिस पर, यानी कि सेक्शन बी जो आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक है, Section A का कोई मतलब ही नहीं, नहीं हमारे दोनों को मिला के बनती है। तो Section A यहाँ पर क्लियरली मेंशन है नोटिस में, section A and section B. तो आपका ए प्लस बी यानी कि हंड्रेड मार्क्स का आपका Section A है और बी आपका जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक है वो टू हंड्रेड का है। तो टोटल थ्री हंड्रेड मार्क्स का जो है आपका यहाँ पर वो क्या होगा, टोटल थ्री हंड्रेड मार्क्स से आपकी जो है मेरिट यहाँ पर बनेगी। तो आपको दोनों ही सेक्शन पर फोकस करना जरूरी है।
Evaluation of Tier-1 examination will be undertaken based on cumulative marks of section A and B. तो जो A और B में आपके मार्क्स आएंगे उसी के बेसिस पर ही आपका जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर होता है। अब सवाल आता है क्या कोई नेगेटिव मार्किंग है? तो हाँ, DSSSB में नेगेटिव मार्किंग होती है और नेगेटिव मार्किंग है आपकी वन बाय फोर, यानी कि zero point two five percent जो है आपकी नेगेटिव मार्किंग होती है। ठीक है, तो ये आपकी यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग रहेगी, इस पर भी आपको फोकस करना है। तो I hope अब आपके सारे के सारे सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। कितने मार्क्स का पेपर होता है, कितने क्वेश्चंस होते हैं, कितनी देर में अटेम्प्ट करना है, मिनिमम क्वालिफिकेशन कहाँ से काउंट करेंगे, मेरिट हमारी कैसे बनेगी, बायलिंगुअल होगा या किस लैंग्वेज में हमारा पेपर आएगा, नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं, मैंने आपके सभी सवालों के जवाब यहाँ पर प्रोवाइड कर दिए हैं। फिर भी अगर आपके पास DSSSB, PGT, TGT, PRT या किसी भी टीचिंग एग्जाम से रेलिवेंट कोई भी आपके मन में क्वेश्चन है, डाउट है, आप बेझिझक कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, वहां पर आपका रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। फिर से मैं आपको अपडेट कर दूं कि आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं व्हाट्सएप के माध्यम से, अपना नाम, अपनी सिटी और अपनी एग्जाम की डिटेल सेंड करके। इससे आपको आपके एग्जाम से रेलिवेंट इस तरीके से अपडेट्स मिलती रहती है। और अगर आप हमारे लाइव और Recorded Batches ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही अगर आप नोट्स ऑर्डर करना चाहते हैं तो नोट्स ऑर्डर करने के लिए आप डायरेक्टली हमारे हेल्पलाइन नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी सभी के लिए नोट्स अवेलेबल है। पीजीटी की नोटिफिकेशन जिस दिन हम ये वीडियो बना रहे हैं ऑलरेडी आ चुकी है। टीजीटी और पीआरटी की हमें अगले हफ्ते तक देखने को मिल जाएगी, तो आप अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने यहाँ पर कुछ नोट्स आपको दिखाए हैं। इस तरीके के अलग-अलग सेक्शन की हर एक बुकलेट आती है। जैसे ये टीजीटी एसएसटी है तो इसमें आपका इंग्लिश है, हिंदी है, जीके है, आपका टीचिंग एप्टीट्यूड भी है जो कि आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक के साथ पूछा जाता है। ठीक है, साइंस आपके यहाँ पर क्योंकि एसएसटी का है, रीजनिंग है, मैथ है, आपका जो है टीजीटी एसएसटी में बेसिकली चार पोर्शन होते हैं आपकी ज्योग्राफी, भूगोल, इकोनॉमिक्स, अर्थव्यवस्था, हिस्ट्री, इतिहास और पॉलिटी, राज व्यवस्था। सोशल साइंस के प्रैक्टिस सेट आपको इसके साथ दिया जाता है, वर्ल्ड हिस्ट्री की बुक अलग से है। तो ये आपका पूरा का पूरा टीजीटी एसएसटी का सेट है। इसी तरीके से ये पीजीटी पॉलिटिकल साइंस का, अ, जो है वो है सब्जेक्ट स्पेसिफिक, जो आपका सब्जेक्ट है वो पांच पार्ट में डिवाइडेड किया गया है और साथ ही उसका प्रैक्टिस सेट भी यहाँ पर अवेलेबल है। तो इस तरीके से आपको नोट्स मिलते हैं। नोट्स ऑर्डर करने के लिए आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे इसी तरीके की नई अपडेट्स के साथ। तब तक thank you so much, bye bye, take care.